नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि आपने देखा पिछले 40 क्वेश्चंस हम डिस्कस कर चुके हैं, जिसने नहीं सुना है तो प्लीज रिक्वेस्ट है कि उनको जरूर सुन ले। और आज हम 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। जो भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल है ये सीरीज। तो सारी सीरीज को, पूरी वीडियो को वॉच करो, सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं लेके आता हूं। और यहां पर आज 10 क्वेश्चन हम जो डिस्कस करेंगे, बेसिक भी होंगे, कुछ न्यूमेरिकल भी होंगे, कुछ ऐसे भी होंगे जो ट्रिकी होंगे। तो सारे क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे। प्लीज लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करें। पहला क्वेश्चन हमारा आ रहा है, इसके अंदर ये पूछा हुआ है, जैसे क्लास फुल एड्रेसिंग होती है और एक होती है क्लास लेस एड्रेसिंग। तो जब कभी भी हमारा यहाँ पर स्लैश नोटेशन यूज कर रखी है, देखिए ये तो आईपी एड्रेस दे रखा है और यहाँ पर स्लैश के बाद लिखा हुआ है 27, इसको बोलते हैं स्लैश नोटेशन। ठीक है, तो हर एक आईपी एड्रेस में 4 ऑक्टेट होते हैं। पहला जो, अ, अ, यहाँ पर ये लिखा हुआ है इसको फर्स्ट ऑक्टेट बोलते हैं, ये सेकंड ऑक्टेट है, ये थर्ड ऑक्टेट होता है और ये फोर्थ ऑक्टेट, जो कि डेसिमल से डिफ्रेंशिएट करते हैं हम। तो जो लास्ट ऑक्टेट है इसको हम बोलेंगे फोर्थ ऑक्टेट। क्लियर? तो यहां पर क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है, the fourth octet in decimal, जो कि ये दिया हुआ है 144 of the last IP address of the network which can be assigned to a host. तो यहां पर सिंपल सा क्वेश्चन ये पूछा हुआ है कि 144 जो ये लास्ट ऑक्टेट है इसमें लास्ट असाइंड होस्ट क्या होगा, क्या वैल्यू होगी। तो कई बार स्टूडेंट्स क्या करेंगे, लास्ट ऑक्टेट तो 255 हमने देखा है और लास्ट वाला जो होता है वो ब्रॉडकास्ट के लिए होता है, उसको यूज ना करके 254 हो जाएगा आंसर। तो गलती करते हैं वहां पर स्टूडेंट्स, कई स्टूडेंट 255 लिख देंगे, इसका ये आंसर नहीं होगा। ये डिपेंड करेगा कि यहां पर ऑक्टेट क्या दिया हुआ है। लास्ट ऑक्टेट दिया हुआ है 144, तो सबसे पहले आप क्या करो, 144 को बाइनरी रिप्रेजेंटेशन लिखो। तो बाइनरी में रिप्रेजेंट जब हम करेंगे तो इसको मैंने आपको बताया हुआ है 128 64, इस तरह से हम डिवाइड कर लेंगे in the power of 2, 16 8 4 2 1। तो 144 कैसे बनेगा, 128 तो यूज होगा ही होगा, 64 यूज नहीं होगा क्योंकि 128 प्लस 64 192 हो जाएगा, मगर 144 पूछा हुआ है इसने, तो 128 प्लस 32 160 हो जाएगा, तो ये भी यूज नहीं होगा। उसके बाद 128 प्लस 16 डायरेक्टली 144 बन रहा है, तो यहां पर 1 हो जाएगा और बाकी 0 0 0 हो जाएंगे। क्लियर? तो 144 का बाइनरी रिप्रेजेंटेशन हमने निकाल लिया है। अब यहां पर 144 का बाइनरी रिप्रेजेंटेशन निकल चुका है। अब यहां पर ये जो स्लैश नोटेशन है इसका यूज है यहां पर।
जहां यहां स्लैश नोटेशन में लिखा हुआ है 27, 27 बिट 1 से रिप्रेजेंट होगी, मतलब 27 बिट ऐसी होगी जो कि चेंज नहीं कर सकते आप। तो यहां पर देखिए 8 बिट का ये यूज होगा, 8 बिट ये यूज होगी, 8 बिट ये यूज होगी। तो फर्स्ट 3 ऑक्टेट में 24 बिट यूज हो जाएगी। तो इस ऑक्टेट में कितनी बिट यूज होगी, 3 बिट। तो 3 बिट को आप चेंज नहीं कर सकते, that is the main use of the 27। तो यहां पर 100 को हम फिक्स कर देंगे, इसको हम चेंज नहीं कर पाएंगे। और यहां पर पूछा हुआ है कि मैक्सिमम आप क्या असाइन कर सकते हो होस्ट को, तो जो बाकी बिट रह गई इसको हम 111 से असाइन कर सकते हैं मैक्सिमम, ठीक है। फर्स्ट 3 बिट को हम चेंज नहीं कर पाएंगे because of the slash notation जो कि 27 बिट दी हुई है। क्लियर। अब आपके माइंड में क्वेश्चन चल रहा होगा कि लास्ट जो होता है वो ब्रॉडकास्ट होता है। बिल्कुल आप सही कह रहे हो, सही सोच रहे हो आप। ब्रॉडकास्ट एड्रेस के लिए हम यूज करेंगे 11151 को, मगर इससे पहले वाला जो होगा वो लास्ट मैक्सिमम असाइंड एड्रेस होगा। तो हम ये कह सकते हैं 100 तो ये फिक्स रहेगा, ये 3 बिट तो हमारी फिक्स रहेगी, ठीक है। उसके बाद इसको हम 1111 लास्ट को हम क्या लिख देंगे, 0, जो कि ब्रॉडकास्ट से जस्ट पहले वाला जो एड्रेस होगा वो हमारा फाइनल एड्रेस होगा। तो इसका जो रिप्रेजेंटेशन होगी वो वैल्यू क्या हो जाएगी, 1 मतलब 128, यहां पर ये जो वैल्यू है वो 128 है, ये वैल्यू 1 जो है ये 64, ये 32, ये हो गया 16, 8 4 2 1। तो जहां जहां पर 1 है उसको ऐड कर लो, यहां पर 1 है इसको ऐड कर लेंगे, इसको ऐड कर लेंगे, इसको ऐड कर लेंगे, इसको ऐड कर लेंगे, तो सबको ऐड कर लो। 128 प्लस 16 144 प्लस 8 152 प्लस 6 158, तो आंसर आ जाएगा इसका 158। तो राइट आंसर हो जाएगा लास्ट असाइंड नेटवर्क, ये लिखा हुआ है last IP address of the network which can be assigned to a host, वो क्या होगा 158। होपफुली आपको समझ में आया होगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। नेक्स्ट यहां पर ये पूछा हुआ है which of the following ISO level is more closely related to the physical communication facility. देखिए यहां पर पूछा हुआ है फिजिकल कम्युनिकेशन फैसिलिटी, तो मैं आपको क्लियर कर दूं, ISO, ISO मतलब OSI layer की फॉर्म में ये बात कर रहा है। तो OSI layer के अंदर 7 लेयर्स होती है, तो सबसे लोवेस्ट लेयर होती है हमारी वो होती है फिजिकल लेयर। फिजिकल लेयर सबसे पहले कनेक्ट होती है फिजिकल कम्युनिकेशन फैसिलिटी से, ठीक है। उसके बाद होता है हमारा डाटा लिंक लेयर। तो यहां पर जो क्वेश्चन में यह है कि मोर क्लोजली कौन सा, कौन सी फिजिकल फैसिलिटी से कम्युनिकेट करेगी, मोर क्लोजली होगा, वो होगा हमारा डाटा लिंक लेयर। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था ये, क्लियर। तो इस टाइप से हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, बस क्वेश्चन को समझना है और आंसर देना है। यहाँ पर, यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है इंटरकनेक्ट टू आईपी क्लासेस। देखिए दो आईपी को आपको कनेक्ट करना है, आईपी क्लासेस को, basically class A and class C, दो क्लास को आपको कनेक्ट करना है, डिफरेंट डिफरेंट क्लास है ये, तो दोनों डिफरेंट डिफरेंट क्लास को कनेक्ट करने के लिए हमें किसकी रिक्वायरमेंट होती है। देखिए ब्रिज आंसर नहीं होगा, क्यों? क्योंकि ब्रिज जो है सेम क्लास को जब कभी भी इंटरकनेक्ट करना है तो उसके लिए ब्रिज यूज करते हैं। Class B network is needed, बिल्कुल भी ये आंसर नहीं होगा क्योंकि हमें डिवाइस की जरूरत पड़ेगी ना कि क्लास की। ठीक है, तो डिवाइस हमारा राउटर, बिल्कुल router is the right answer because of router is a device that will be connect to different networks. तो two different network of the classes, तो क्लास ए और क्लास सी दोनों अलग-अलग नेटवर्क्स है, उसको इंटरकनेक्ट करने के लिए हमें राउटर की रिक्वायरमेंट होगी ही होगी। क्लियर? तो router is the right answer for this question. Next question है fourth question for this video, which of the following layer is not support user layer. देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, यहां पर क्वेश्चन में ध्यान से पढ़ना है आपको, नोट पूछा हुआ है। तो सबसे पहले ये देखते हैं यूजर सपोर्ट लेयर कौन कौन सी होती है। मैंने अभी आपको बताया सेवन लेयर्स का हमारा स्ट्रक्चर होता है। तो जो टॉप मोस्ट होती है एप्लीकेशन लेयर, फिर उसके बाद आती है हमारी प्रेजेंटेशन लेयर, उसके बाद होती है सेशन लेयर। ये तीनों लेयर हमारी यूजर सपोर्ट लेयर होती है, तीनों की तीनों, क्योंकि आप इसको ऐसे समझ सकते हो शॉर्ट ट्रिक से, यूजर जो है वो डायरेक्टली कम्युनिकेट करता है एप्लीकेशन के थ्रू, तो जो भी एप्लीकेशन से नियरेस्ट होगी वो सारी की सारी यूजर सपोर्ट लेयर होगी। और जो लोवेस्ट लेयर होती है physical layer, data link layer and network layer, ये तीनों की तीनों लेयर नेटवर्क सपोर्ट लेयर होती है। ये ध्यान रखना है आपको, ये तीनों की तीनों लेयर नेटवर्क सपोर्ट लेयर होती है और ऊपर वाली तीनों लेयर यूजर सपोर्ट लेयर होती है। एक रह गई हमारी ट्रांसपोर्ट लेयर जो कि इंटरफेस प्रोवाइड करता है दोनों के बीच में, नेटवर्क सपोर्ट लेयर के बीच में एंड यूजर सपोर्ट लेयर के बीच में। तो मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूं, क्वेश्चन में ये गिवन है कौन सी ऐसी लेयर है जो कि यूजर सपोर्ट लेयर नहीं है। तो सेशन, एप्लीकेशन, प्रेजेंटेशन ये तो यूजर सपोर्ट लेयर है अकॉर्डिंग टू जो मैंने एक्सप्लेन किया आपको। Data link layer network support layer होती है, तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा जो कि यूजर सपोर्ट लेयर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा fifth question and forty fifth question, जो कि सीरीज मैंने चलाई हुई है, तो उसके हिसाब से तो यहां पर क्वेश्चन पूछा हुआ है which of the following is not, ये ध्यान रखना है आपको क्वेश्चन में, not a guided transmission line. देखिए दो टाइप के हमारे ट्रांसमिशन लाइन होती है, गाइडेड होता है और एक अनगाइडेड होता है। ठीक है, तो ट्रांसमिशन लाइन हमारी दो टाइप से हम डिवाइड करते हैं, पहला होता है गाइडेड और दूसरा होता है हमारा अनगाइडेड। गाइडेड का मतलब होता है जहां पर हमें फिजिकल अनगाइडेड। तो आ, जहां पर हमें फिजिकल मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है, फिजिकल मीडियम के थ्रू हम जो कम्युनिकेशन करते हैं उन सारे डिवाइसेस या उन सारे लाइन को हम गाइडेड ट्रांसमिशन लाइन बोलते हैं। अनगाइडेड में जहां पर हमें not requirement of the physical medium, जहां पर हमें फिजिकल मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती उसको हम बोलते हैं अनगाइडेड। तो गाइडेड में कौन कौन से आते हैं हमारे? ट्विस्टेड पेयर आता है, ट्विस्टेड पेयर हमारा गाइडेड होता है। सेकंड होता है हमारा कोएक्सल केबल, कोएक्सल केबल भी हमारा गाइडेड होता है जहां पर हम हमें रिक्वायरमेंट होती है। थर्ड होता है हमारा ऑप्टिकल फाइबर, ऑप्टिकल फाइबर भी हमारा गाइडेड में ही आता है। और जहां पर हम बात करते हैं माइक्रोवेव, ठीक है, laser beam and so on, इस टाइप से जितने भी होते हैं हमारे वो सारे के सारे अनगाइडेड होते हैं। तो यहां पर क्वेश्चन पूछा हुआ है कि कौन सा गाइडेड मीडिया नहीं है, मीडियम नहीं है, तो laser beam is the right answer for this question. Clear? Next question है 46 and 6 question for this video, 802.11 that is use in which technology. तो देखिए यहां पर आई ट्रिपल ई स्टैंडर्ड्स होते हैं हमारे, उसका स्टैंडर्ड्स का क्वेश्चन आया हुआ है। ये इथरनेट जो होता है वो 802.3 के लिए यूज करते हैं हम। 802.3 में हम इथरनेट यूज करते हैं। वायरलेस टेक्नोलॉजी के लिए हम यूज करते हैं जो 802.11। इसकी अलग-अलग सीरीज होती है, 802.11a, 11g, इस टाइप से अलग-अलग सीरीज होती है वायरलेस टेक्नोलॉजी की। तो बेसिकली यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछा हुआ है वो पूछा हुआ है 802.11 is use in which technology, तो वो वायरलेस टेक्नोलॉजी को यूज करता है 802.11, that is the I triple E standards. Clear? उसके बाद है हमारा next question, seventh question, FDDI standard are use in which topology. देखिए अलग-अलग टाइप की टोपोलॉजी होती है, तो एफडीडीआई जो होता है हमारा, जिसको हम, हम फुल फॉर्म में अगर देखें तो ये होती है फाइबर डिस्ट्रीब्यूटेड डाटा इंटरफेस। ठीक है, तो ये जो बेसिकली यूज करता है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है क्योंकि जनरली कई बार एग्जाम में आया हुआ है ये वाला क्वेश्चन। एफडीडीआई स्टैंडर्ड्स जो जनरली हम यूज करते हैं, कौन सी टोपोलॉजी को यूज करता है वो रिंग टोपोलॉजी को। रिंग की फॉर्म में एफडीडीआई स्टैंडर्ड भी जो इसकी एक्सप्लेनेशन है, जो डिटेल में ये कंसेप्ट है, वो उसमें रिंग टाइप का स्ट्रक्चर बना होता है जिसको हम यूज करते हैं और स्टैंडर्ड्स को अप्लाई करते हैं। तो ये कौन सी टोपोलॉजी को यूज करेगा? रिंग टोपोलॉजी को, या रिंग नेटवर्क भी हम बोल सकते हैं। क्लियर?
उसके बाद है एक question for this video, which one of the following field of an IP header. देखिए ये पॉइंट ध्यान रखना, आईपी हेडर में इसने पूछा है कि कौन सी ऐसी फील्ड है not modified by a typical IP router. तो यहाँ पर जो क्वेश्चन करा हुआ है आपसे वो ये करा हुआ है कि यहाँ पर, अ, चार फील्ड दी हुई है आईपी हेडर की, उसके अंदर ये पूछा हुआ है कौन सी ऐसी फील्ड है जो कि मॉडिफाई नहीं होती आईपी राउटर के थ्रू। तो मैं आपको क्लियर कर दूं, लेंथ एंड चेकसम ये दोनों की दोनों ऐसी फील्ड है जिनको हम मॉडिफाई कर सकते हैं, can be modified by IP fragmentation. जब कभी भी आईपी में फ्रेगमेंटेशन हो रही है तो fragmentation happen, then length and checksum that can be modified. ये दोनों चीज मॉडिफाई होगी जब कभी भी आईपी फ्रेगमेंटेशन हैपन हो रहा है। और टाइम टू लीव क्या होता है? टाइम टू लीव हमेशा रिड्यूस होता है, that will be reduce by router. कब? जब हमारा राउट होता है on the route to destination. जब हम राउट, अ, रूटिंग प्रोवाइड करते हैं टू द डेस्टिनेशन, हमेशा टाइम टू लीव जो है वो रिड्यूस होता है। ठीक है, that means time to leave भी हमारा चेंज हो रहा है जब हम राउटर परफॉर्म कर रहे हैं टू द डेस्टिनेशन। तो time to leave, checksum, length, ये तीनों की तीनों चीज चेंज होती है, मॉडिफाई होती है, मगर सोर्स एड्रेस कभी भी मॉडिफाई नहीं होता। तो नॉट मॉडिफाइड पूछा हुआ है इसने आईपी हेडर के थ्रू, तो राइट आंसर हो जाएगा source address for this question. Next question है ninth question for this video and the series के अकॉर्डिंग फोर्टी नाइन्थ। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि in one, uh, in one of the pair of the protocol given below, यहाँ पर पेयर दे रखे हैं दो दो प्रोटोकॉल के, both the protocol can use multiple TCP connections. जो दो, दोनों पेयर दे रखे हैं, दोनों के दोनों मल्टीपल टीसीपी कनेक्शंस यूज कर रहे हैं between the same client and the server, which one is that. तो इनमें से कौन सा आंसर हमारा करेक्ट है जो कि according to the statement fulfil होता है। तो मैं आपको क्लियर कर दूं, यहाँ पर जो हम यूज करते हैं, तो थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूं। एचटीटीपी जो यूज करता है वो हमारा यूज करता है different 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 TCP connection. ठीक है, एचटीटीपी हमारा यूज करता है different different TCP connection for different object of a web page. जब कभी भी हमें वेब पेज में, आ, बेसिकली एचटीटीपी होता क्या है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। वो different different TCP connection use करता है जब कभी भी उसको वेब पेज में अलग अलग रिक्वायरमेंट आती है। तो एचटीटीपी हमारा बिल्कुल करेक्ट होगा, तीनों में एचटीटीपी आया हुआ है। उसके बाद एक होता है हमारा एफटीपी। एफटीपी भी हमारा दो टीसीपी कनेक्शन यूज करता है, टू टीसीपी कनेक्शन यूज करता है, वन फॉर द, किसके लिए यूज करता है, one for the data and second one for the control. तो दो कनेक्शन ये यूज करता है टीसीपी के, कौन सा प्रोटोकॉल, एफटीपी प्रोटोकॉल। तो एफटीपी भी मल्टीपल, यहाँ पर यूज, क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, multiple TCP connection, multiple work के लिए यूज कर रहा है, और एचटीटीपी भी different different TCP connection use कर रहा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा A, HTTP and FTP. Clear. Last question for this video, ये क्वेश्चन है हमारा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है जो कि जनरली एग्जाम में आता ही आता है। कोई भी एग्जाम आप दे रहे हो तो उस एग्जाम में ये जरूर पूछा जाएगा इस टाइप के question. Which of the following protocol pair can be used to send and retrieve email. Send और रिट्राइव करने के लिए वो कौन से दो प्रोटोकॉल है हमारे जो हम यूज करते हैं। तो मैं बहुत अच्छे से आपको यहां पर क्लियर करने वाला हूं। देखिए एसएमटीपी तो हम मेलिंग के लिए यूज करते हैं, मेल के लिए तो यूज होता ही होता है, मेल सेंड करने के लिए हम यूज करते हैं एसएमटीपी। एसएमटीपी का मतलब होता है सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। तो ये बेसिकली सेंड द मेल, उसके लिए हम यूज करते हैं एसएमटीपी। और वेयर एज POP3 और IMAP, ये दोनों के दोनों हम यूज करते हैं रिसीविंग के लिए, रिट्राइव करने के लिए। Receive the mail at the receiver side, ये ध्यान रखना है आपको। रिसीवर साइड पे जब मेल को रिसीव करना है तो कौन से प्रोटोकॉल काम करते हैं हमारे, POP3 and IMAP। Clear. तो यहां पर जो कॉम्बिनेशन आप देख पा रहे हो एसएमटीपी और POP3, पहला जो देखिए ध्यान रखना, ये भी क्वेश्चन में कई बार आप गलती कर सकते हो। पहला ऑप्शन देना है आपको सेंड का, दूसरा देना है आपको रिट्राइव का। तो सेंड के लिए आप कौन सा यूज करते हो, एसएमटीपी। तो यहां पर पहले में देखो एसएमटीपी कहां कहां आया हुआ है, यहां आया हुआ है। तो ये दो आंसर तो नहीं होंगे। ये हमेशा मतलब एलिमिनेट जरूर किया करो, कभी भी गलती नहीं होगी, क्योंकि आते हुए भी देखिए आपको सब कुछ पता है फिर भी आप गलती कराओगे, ठीक है। तो कई बच्चे क्या करेंगे, IMAP SMTP, IMAP तो मैंने रिसीव के लिए बताया और एसएमटीपी मेल के लिए बताया, बिल्कुल तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। मगर यहां पर series in that order, that order यहां मेंशन किया हुआ है, मतलब पहला सेंड के लिए करना है, दूसरा रिट्राइव के लिए। तो सेंड में एसएमटीपी एसएमटीपी दोनों आए हुए हैं। उसके बाद यहां देखिए MIME है और यहां है POP3, तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा POP3। ये आंसर हमारा करेक्ट नहीं होगा। अब MIME क्या होता है, MIME का मतलब होता है Multi purpose multipurpose internet mail extension. ये बेसिकली मल्टीपर्पज नाम से पता चल रहा है कि मल्टीपर्पज के लिए हम यूज करते हैं। इसको हम एड ऑन जो यूज करते हैं, एड ऑन की तरह भी यूज कर सकते हैं। और इसका जो मेन पर्पस है वो हम डाटा मतलब बेसिकली एक्सचेंज करने के लिए यूज करते हैं। डाटा फाइल्स जब हम एक्सचेंज कर रहे हैं in the internet like audio, video, images, इस टाइप से हमें उनको परफॉर्म करना है, एक्सचेंज करना है, तो हम MIME यूज करते हैं। क्लियर? तो इस टाइप से हम यहाँ पर जो मैं आपको मेन पॉइंट समझाना चाह रहा था कि इसमें सबसे पहला तो आपको ये ध्यान रखना है SMTP और POP3 दोनों का वर्क क्या है। दूसरा, इसमें सीरीज पूछी हुई है कि सेंडिंग और रिसीविंग के लिए हम कौन सा करते हैं, तो सेंडिंग के लिए SMTP और रिट्राइव करने के लिए POP3 एंड IMAP। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका बी, MIME मैंने आपको क्लियर कर दिया। होपफुली आपको सारे के सारे क्वेश्चन, सारे के सारे सीरीज पूरी समझ में आई होगी। तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करना। Thank you, thanks to all.